Hello friends, success point Kota channel में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप भी सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी बेहतरीन तैयारी कर रहे होंगे। स्टूडेंट्स, सक्सेस पॉइंट चैनल पर मैं शोभा माखीजा मैम, हमने हिंदी साहित्य का इतिहास स्टार्ट कर रखा है, जिसमें हमने आदिकाल को कंप्लीट कर दिया था और भारतीय और भक्ति काल भक्ति काल की हमारी एक क्लास आ गई थी, जिसमें हमने भक्ति काल के सामान्य परिचय और उसके विभाजन को पढ़ा। ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक के अनुसार आज हम जो पढ़ेंगे भारत भक्ति काल के दर्शन, जो महत्वपूर्ण दर्शन हुए हैं, जैसे द्वैतवाद, अद्वैतवाद, विशिष्टाद्वैतवाद, इनके बारे में हम विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे। स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारे जो मैं कंटेंट पढ़ा रही हूँ उसका आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए, पीडीएफ में चाहिए, तो स्टूडेंट्स टेलीग्राम ग्रुप है, सक्सेस पॉइंट कोटा ऑफिशियल है हमारा, ठीक है। Success point Kota official channel पर आप टेलीग्राम लिंक से ज्वाइन होइए, ऑल नोट्स पीडीएफ अवेलेबल है वहाँ पर। आपको सभी प्रकार के पीडीएफ यूनिट्स और महत्वपूर्ण बुक्स बुक्स की किताबों की पीडीएफ वहाँ पर मिलेंगी और आने वाले वक्त में हम पोल के माध्यम से वहाँ पे क्वेश्चंस भी करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी स्टार्ट करवाएंगे, ठीक है। अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं, आपको यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे आपको मेरा पढ़ाना समझ में आता है, तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। लाइक करिए, कमेंट करिए। अगर आपको लिटरेचर से रिलेटेड कोई समस्या है, कोई प्रश्न है, तो आप ज़रूर कमेंट करिए। आपको पढ़ाना मेरा कैसा लगता है इसके बारे में भी, इससे संबंधित भी आप अपने विचार हमारे इसमें रख सकते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए ताकि जो स्टूडेंट्स कोचिंग नहीं लगा पाते या जिनको ज़रूरत है अपने विषय वस्तु को और अच्छा बेहतरीन बनाने के लिए, ताकि वो इस प्लेटफॉर्म से तैयारी कर सकें, ठीक है, हम उनके हेल्पफुल हो पाएँ किसी इस अच्छे कार्य में, ठीक है। आपको ये चैनल अच्छा लगता है तो आप इसको ग्रो करने के लिए सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप ये बेल आइकन है जिसको आप क्लिक करके जो भी हम नोटिफि जो भी नोटिफिकेशंस आती है, हमारी क्लास आती हैं, आप तक पहुंच सके, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ज़्यादा बातें ना करते हुए हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, ये एक कार्ड है, इस कार्ड के माध्यम से एक तरीके का ये टाइम टेबल ही है स्टूडेंट्स। चार तारीख को हमने भक्ति काल का सामान्य परिचय और वर्गीकरण पढ़ा। आज हमारी ये क्लास है भक्ति काल के महत्वपूर्ण दर्शन, ठीक है स्टूडेंट्स। ये किसी कारण से लेट हो गई क्योंकि नेटवर्क इशू हो रहा था, बार बार नेट मतलब क्लास अपलोड नहीं हो पा रही थी, ठीक है। फिर संत छः तारीख को संत काव्य परंपरा और सूफी काव्य धारा को पढ़ेंगे, सात को राम कृष्ण राम भक्ति काव्य धारा, आठ को कृष्ण भक्ति काव्य धारा और नौ को इसी से संबंधित हम जो भी आचार्य या कवि हुए आदिकाल के भक्ति काल के, इनकी महत्वपूर्ण पंक्तियां पढ़ेंगे। संडे को आपको स्टूडेंट भक्ति काल की कंप्लीट मैराथन क्लासेस आ जाएगी, ठीक है। चलिए अब पढ़ें भक्ति काल, पढ़े ना, ठीक है ना, हो गई ना बहुत सारी बातें। चलिए स्टार्ट करें क्लास को।
भक्ति काल में भक्ति काल के महत्वपूर्ण दर्शनों को, जिसमें वल्लभाचार्य जी हुए, आदि शंकराचार्य जी हुए, जैसे आदि शंकराचार्य जी का फोटो है स्टूडेंट, ठीक है, आदि शंकराचार्य, ये स्वामी माधवानंद माधवाचार्य, ये देखिए वल्लभा, ये वल्लभाचार्य। आइए चलिए हम अब इनको विस्तार पूर्वक पढ़ें। इन्होंने किस प्रकार के अपने मत, किस प्रकार के विचार दिए, दक्षिण भारत से किस प्रकार उत्तर भारत में भक्ति अपना एक उदय लेती आई, ठीक है, चलिए आगे पढ़ें। सबसे पहले हम पढ़ते हैं महत्वपूर्ण दर्शनों का संक्षिप्त परिचय। इसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे अद्वैतवाद, ठीक है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, याद करना है, याद करना है, याद करना है, ठीक है ना। भक्ति आंदोलन प्रथम प्रचारक संत शंकराचार्य। अद्वैतवाद के प्रथम प्रचारक कौन है? संत शंकराचार्य। और ये कहाँ के थे? कालड़ी केरल में आठवीं शताब्दी में जन्मे संत। ये कहाँ के, इनका जन्म कहाँ हुआ था? कालड़ी केरल में। ये कब का टाइम पीरियड? आठवीं शताब्दी, ठीक है। आठवीं शताब्दी में जन्मे संत शंकराचार्य द्वारा भारत में भारत में व्यापक स्तर पर भक्ति मत को ज्ञानवादी रूप में प्रसारित किया। इन्होंने ज्ञान इसको किस रूप में प्रसारित किया? निर्गुण रूप में, ज्ञानवादी रूप में, ज्ञान माध्यम से, है ना, सगुण रूप से नहीं। इन्होंने जो माध्यम अपनाया वो निर्गुण माध्यम था, ठीक है। चलिए आगे, अब देखिए एक बार आप अद्वैत का अर्थ समझिए, क्या होता है अद्वैत, ठीक है ना, इस अद्वैत का अर्थ क्या होता है। तो यहाँ पर आइए देखिए, हम अपन समझाएं। द्वैत का, द्वैत या भेद का अभाव, मतलब अंतर ना होना, आत्मा का और परमात्मा में अभिन्नता, एक रूपता, परमात्मा और आत्मा को इन्होंने एक ही रूप माना, ठीक है ना। एक होने की अवस्था क्या होती है? एक होने की अवस्था अद्वैत। क्या होती है? एक होने की अवस्था अद्वैत। अब आगे हम इसको और पढ़ेंगे, डिस्क्राइब करेंगे, ठीक है ना। स्मार्त संप्रदाय क्या होता है और प्रच्छन्न बोध, पहले इस पैराग्राफ को पढ़िए तो आपको समझ में आएगा। देखिए इन्होंने कहा इनके गुरु गोविंद भगत भगवत पाद, किनके? आदि शंकराचार्य के जो गुरु थे, गुरु का नाम क्या था? गुरु गोविंद भगवत पाद। शंकराचार्य को प्रच्छन्न बोध भी कहा गया। शंकराचार्य के गुरु थे गुरु गोविंद भगवत पाद, और शंकराचार्य को क्या कहा गया? प्रच्छन्न बोध। शंकराचार्य को क्या कहा गया? प्रच्छन्न बोध। अब हम डिस्क्राइब करेंगे कि प्रच्छन्न बोध क्या होता है। इससे पहले आप देखिए, क्योंकि इनके गुरु, जो इनके गुरु थे, इनके गुरु, एक मिनट देखिए समझाऊं मैं। देखिए शंकराचार्य के गुरु गुरु गोविंद भगवत पाद, और जो गुरु गोविंद भगवत पाद है ना, इनके गुरु कौन थे? गुरु गौड़पाद बोध, ठीक है ना। गुरु गौड़पाद बोध किनके गुरु थे? इनके जो शंकराचार्य के गुरु हुए गुरु गोविंद भगवत पाद। अब ये बोध है तो इनसे ये कहा गया कि ये जो प्रच्छन्न बोध शब्द आया ना, कि ये जो इनका शंकराचार्य का अद्वैतवाद है, ये अद्वैतवाद कुछ और नहीं है, बौद्ध दर्शन से ही आया है। कहाँ से आया है? क्योंकि इनके गुरु गौड़पाद के जो शिष्य हैं गुरु गोविंद पाद, गुरु गोविंद भगवत पाद और इनके शिष्य शंकराचार्य, तो ये खुद गौड़पाद थे, मतलब ये बोधि थे, बौद्ध थे। तो ये कहाँ से आया? ये शंकराचार्य का जो अद्वैतवाद है वो कोई दूसरा रूप नहीं है, ये बौद्धों का ही रूप है, इसलिए इनको प्रच्छन्न बौद्ध का। अब एक मिनट इस शब्द को पढ़िए, इस अर्थ को देखिए। इसमें कहा गया प्रच्छन्न बोध शंकराचार्य जी को क्यों कहा गया? शंकराचार्य जी को प्रच्छन्न बोध इसलिए कहा गया, असल में अद्वैत ही मिलता जुलता दर्शन बौद्ध दर्शन है। क्यों? क्योंकि जो गुरु गो, गुरु आ, कौन थे इनके गुरु गौड़पाद, वो किनके थे? गोविंद भगवत पाद के। और गोविंद भगवत पाद किनके गुरु थे? शंकराचार्य के। तो इस तरीके से एक वंश चला आ रहा था गुरुओं का, ठीक है ना। तो इन्होंने कहा कि असल में अद्वैत ही मिलता जुलता दर्शन बौद्ध दर्शन है। शंकराचार्य अद्वैत के विद्वान थे, अद्वैत के विद्वान थे, वो अद्वैतवाद लाए थे, ठीक है ना, अद्वैत थे। इसीलिए किसी बौद्ध या अन्य उनको प्रच्छन्न बौद्ध अथवा बौद्ध दर्शन का निकला भाग कहा। उन्होंने क्या कहा कि जो बौद्ध दर्शन है ना, बौद्ध दर्शन का ही निकला भाग अद्वैत है, ठीक है ना। और अद्वैत में क्या होता है? अद्वैत में आत्मा और परमात्मा का एक रूपता होती है, एक ही अवस्था होती है। अब देखिए आगे इन्होंने क्या कहा, आगे इन्होंने कहा कि इन्होंने प्रस्थानमयी उपनिषद, ब्रह्मसूत्र, गीता का भाष्य किया। इन्होंने क्या करा? प्रस्थानमयी मतलब उपनिषद, ब्रह्मसूत्र, गीता, इन सब का भाष्य किया। इन्होंने स्मार्त संप्रदाय का परिवर्तन किया जो दे, पंच देवोपासना पर आधारित है। ये किस पर आधारित है? स्मार्त संप्रदाय का प्रवर्तन किया। किसने किया? शंकराचार्य जी ने। शंकराचार्य जी ने क्या किया? स्मार्त संप्रदाय का परिवर्तन किया, जो क्या है, जो क्या है, पंच देवोपासना पर आधारित है। किस पर आधारित है? पंच देवोपासना पर आधारित है। अब केस क्या होता है स्मार्त संप्रदाय, ये समझना भी बहुत जरूरी है, रटना थोड़ी ना है, हमें पढ़ाई को रटना नहीं है, शब्दों को समझते हुए चलना है। आज तक कई बार हम शब्दों को रटते हैं, लेकिन सही शिक्षा वो नहीं है। सही शिक्षा तो क्या है? शब्दों को समझते हुए चलना। स्मार्त संप्रदाय का प्रवर्तन और पंच देवोपासना। चलिए इस शब्द को पढ़िए, समझिए। देखिए स्मार्त संप्रदाय क्या होता है? ऐसे व्यक्ति जो वेद पुराणों के क्या होते हैं? पाठक होते हैं। ऐसे व्यक्ति जो वेद पुराणों के पाठक होते हैं, आस्तिक होते हैं। आस्तिक मतलब भगवान को मानने वाले होते हैं। पंचदेवोपासना, पंचदेवोपासना गणेश जी की, विष्णु जी की, शिव जी की, सूर्य जी की, दुर्गा के उपासक और गृहस्थ आश्रम का गृहस्थ धर्म का पालन करने वाले, उन्हें स्मार्त कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्मार्त किसे कहा जाता है? ऐसे व्यक्ति जो वेद पुराणों के पाठक हों, जो वेदों को पुराणों को पढ़ते हों और आस्तिक हों, भगवान को याद करने वाले हों, पंचदेवो उपासक हो, पंचदेव गणेश, विष्णु, पंचदेवोपासक मतलब गणेश को, विष्णु को, शिव को, सूर्य को, दुर्गा के उपासक हो और ग्रस्त धर्म को पालन करने वाले हों, उन्हें क्या कहा जाता है? स्मार्त। और शंकराचार्य ने कौन से धर्म का, कौन सा संप्रदाय का प्रवर्तन किया? ठीक है, स्मार्त संप्रदाय का और पंचदेवोपासना पर आधारित है। अब आगे देखिए इन्होंने क्या कहा कि शंकराचार्य के दर्शन का आधार क्या है? वेदांत और उपनिषद। और उनका सिद्धांत है अद्वैतवाद। इनका दर्शन का आधार क्या है? वेदांत और उपनिषद। ऋग्वेद के टाइम पर जो ये सब हमने पढ़े ना वेदों में, वेदांत का, वेदांत तथा उपनिषद इनका दर्शन है और इनका सिद्धांत क्या था? अद्वैतवाद। इंपॉर्टेंट इफेक्ट स्टूडेंट, इसको नोट करिएगा। चलिए आगे पढ़ें। शंकराचार्य ने भारत में धर्म की एकता के लिए भारत में चार भागों में चार मठ करे, उत्तर में, दक्षिण में, पश्चिम में, पूर्व में, ठीक है ना, चार भागों में। अब इतना विस्तार से हमें हमें हिस्ट्री का भाग नहीं करना, हमें तो हिंदी का पढ़ना है, तो उसी के अनुसार हमें बस इतना ध्यान रखना है कि भारत में चारों भागों में धर्म की एकता को बनाए रखने के लिए चार मठ स्थापित किए, ठीक है। चलिए आगे देखें। अद्वैत के अंतर्गत पारमार्थिक या वास्तविक स्तर पर सिर्फ एक ही सत्ता है। क्या है? सिर्फ भगवान परमात्मा की, ब्रह्म की एक ही सत्ता है, अर्थात ब्रह्म को स्वीकार किया गया। आत्मा और ब्रह्म एक ही है। इन्होंने क्या कहा कि आत्मा और क्या है? ब्रह्म, मतलब ब्रह्म एक ही है, आत्मा और परमात्मा एक ही है। जगत में आत्माओं का वैविध्य प्रतीत अवश्य होता है। इस संपूर्ण संसार में आत्माओं का वैविध्य, अलग अलग विविध तरीके की आत्माएं है इस जगत में, संपूर्ण संसार में आज कितने सारे लोग हैं, हैं अलग, लेकिन ये सब क्या है? एक ही उस परमात्मा से जुड़े हुए हैं, किंतु ये वैविध्य वास्तविक नहीं है। विभिन्न आत्माएं ब्रह्म का प्रतिबिंब या आभास मात्र हैं। क्या कहा कि उस ब्रह्म का, उस परमात्मा का आभास है, उसका प्रतिबिंब है, ठीक है ना। इन्होंने ये कहा। अब आगे देखिए, इन्होंने जगत को मिथ्या कहा, माया कहा। इन्होंने कहा कि जगत कुछ भी नहीं है, जगत क्या है? मिथ्या है। ब्रह्म और जीव में अद्वैत है। ब्रह्म और जीव में, ब्रह्म मतलब परमात्मा, परमात्मा और जीव मानव अद्वैत है। ज्ञान से ही सत्य की उपलब्धि हो सकती है। ज्ञान के माध्यम से निर्गुण, इन्होंने निर्गुण ज्ञान की बात कही। इन्होंने कहा कि ज्ञान के माध्यम से, भक्ति नहीं कहा, इन्होंने कहा कि ज्ञान के माध्यम से ही क्या होगा, सत्य हम प्राप्त कर सकते हैं। चलिए आगे देखें। अब देखो, भक्ति के, शंकर के इस दर्शन का भक्ति का नकारात्मक प्रभाव पड़ा। शंकर का जो ये, शंकराचार्य जी का जो ये दर्शन था, इस पर क्या हुआ, भक्ति पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा, ठीक है ना। मतलब कठिन लगने लगा, समझने लगा कि किस तरीके से दोनों एक हो सकते हैं, जीव और ब्रह्म। भक्ति के लिए भक्त और आराध्य के में भेद स्वीकार करना आवश्यक है। इन्होंने कहा, मतलब विरोधियों ने जो इनका विरोध किया, जिन्होंने, उन्होंने कहा कि भक्ति के लिए भक्त का होना और आराध्य मतलब किसी देव का, परमात्मा का होना, भेद स्वीकार करना आवश्यक है। इन दोनों को अगर एक मान लेंगे तो हम किसकी भक्ति करेंगे, ठीक है ना। तो भक्त और आराध्य में भेद स्वीकार करना आवश्यक है। जबकि शंकर के अनुसार, शंकराचार्य के अनुसार परमार्थ ये दोनों एक ही है।
और जबकि शंकराचार्य ने क्या कहा, ये दोनों एक ही है। जबकि इनके विरोध जो नकारात्मक प्रभाव पड़ा भक्ति का, उन्होंने कहा कि नहीं, भक्ति में भक्त का और आराध्य में भेद का स्वीकार होना चाहिए। हम जिसको याद करते हैं उसमें अंतर होना आवश्यक है कि भक्त का और परमात्मा भगवान में अंतर होना स्वीकार करना आवश्यक है। जबकि शंकर ने इन दोनों को एक ही कहा। ये व्यवहारिक स्तर पर भक्ति को स्वीकार करते हैं। इन्होंने कहा कि ज्ञान के माध्यम से हम किसी भी स्थान पर बैठकर कहीं पर भी अपने आप को एक परम सत्ता से जोड़ सकते हैं। नहीं, परम सत्ता से जोड़ सकते हैं नहीं, हम तो स्वयं ही परम सत्ता के साथ मिले हुए, मतलब समाहित हैं वो हमारे अंदर। ये व्यवहारिक स्तर पर भक्ति को स्वीकार करते हैं और ज्ञान मार्ग में सहायक तत्व के रूप में भक्ति को महत्व देते हैं। किंतु भक्ति से न तो परम सत्ता का ज्ञान हो सकता है और न ही उसकी उपलब्धि। इन्होंने कहा कि भक्ति करने से न तो हम किसी परम सत्ता से मिल सकते, ना हमें उसके बारे में पता होगा और न ही उसकी उपलब्धि के बारे में। तो इन्होंने कहा कि जब हम अच्छा, हमारे आत्मा के अंदर ही परम आत्मा भी समाहित है, ठीक है ना, उन्होंने अलग-अलग नहीं बताया। किन्होंने? शंकराचार्य ने। अब देखिए, शंकराचार्य का निर्गुण ज्ञानवादी दर्शन मन में उत्पन्न निराशा के विषाद को, विषाद को खत्म न कर सका और भी कठिन हो गया, मतलब कंफ्यूज कर, कर दिया सारी जनता को। एक कईयों ने क्या करा कि मन को शांत नहीं कर सकता। निर्गुण ज्ञानवादी दर्शन मन में उत्पन्न निराशा के विषाद को, दुख को खत्म न कर सका, न ही सामान्य लोगों को सुग्राह्य हो सका। मतलब एक आम लोग इस बात को समझ ही नहीं पाए कि हमारे अंदर ही परम सत्ता किस प्रकार से समाहित है, ठीक है ना। तो उन्होंने कई बार विरोध भी किया होगा कि किस तरह, अगर एक सामान्य सा एक प्रश्न है कि अगर ठीक है परम सत्ता है तो जो संसार में इतना कई बार बुरा चलता है तो वो कैसे होगा, ठीक है ना। तो अंतर तो करना होना चाहिए। और जो इनके विरोधियों ने कहा कि भक्त और आराध्य में भेद नहीं होगा तो भक्त किस तरीके से उस आराध्य को याद करेगा। लेकिन शंकराचार्य का निर्गुण ज्ञानवादी दर्शन मन में उत्पन्न जो किसी की निराशा है उसके विषाद को, उसके दुख को खत्म न कर सका और ना ही सामान्य लोगों को सरल लगा ना। जैसे आप एक उदाहरण लीजिए, उदाहरण नहीं देखिए, जैसे कृष्ण के कृष्ण ने जब उद्धव को भेजा था गोपियों के पास कि तुम उनको समझा के भेजो, समझाओ कि कि इस तरीके का वो विरह में ना रहे, वियोग में ना रहे, वो अपने जीवन को आराम से जिए। तो गोपियों ने उद्धव से कहा कि नहीं, हमारे लिए तो उनके कृष्ण की बांसुरी और उनके गीत ही हमारे लिए सब कुछ है, ठीक है ना। यही बात तो उन्होंने, वो उद्धव उनको नहीं समझा पाया था गोपियों को कि निर्गुण ज्ञान क्या, जबकि वो उस टाइम पे क्या ज्ञान देना चाहता था, उनको निर्गुण वैराग्य की ज्ञान का ज्ञान समझाना चाहता था, जबकि गोपियां ये समझना ही नहीं चाहती थी, वो तो क्या कृष्ण में ही रमना चाहती थी। वही चीज ये है कि शंकराचार्य कुछ विरले ही होते हैं जो निर्गुण ज्ञान को समझ पाते हैं।
ठीक है, उनमें से विरले हमारे शंकराचार्य जी थे। शंकराचार्य का निर्गुण ज्ञानवादी दर्शन मन में उत्पन्न निराशा के विषाद को खत्म न कर सका और न ही सामान्य लोगों को आसानी से समझ में आया। परिणाम तक कालांतर में संतों द्वारा अद्वैतवाद की आलोचना हुई और लोगों ने इसकी आलोचना करना प्रारंभ कर दी, ठीक है ना। संतों ने संतों ने कहा कि नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, अलग-अलग अपने अपने विचार रखने लगे और आलोचना करने लगे। किसकी? शंकराचार्य के द्वारा दिए हुए अद्वैतवाद सिद्धांत की, ठीक है ना। और वैष्णव संतों द्वारा, वैष्णव जो संत थे उन्होंने शंकर के अद्वैतवाद के विरोध में उन्होंने उन, इसका विरोध किया। विरोध में क्या करा? विरोध में दक्षिण में चार मत, चार मतों की स्थापना कर दी। और क्या करा इन्होंने, शंकराचार्य के अद्वैतवाद को का खंडन कर दिया, मतलब आलोचना कर दी और चार नए मत निकल करके आए, ठीक है, जिन्होंने वैष्णव संत, वैष्णव संत थे। अब ये कौन से चार मत थे देखिए, इसमें था विशिष्टाद्वैतवाद जिसमें रामानुजाचार्य, ठीक है ना, विशिष्टाद्वैतवाद के प्रवर्तनकर्ता कौन थे? रामानुजाचार्य। फिर द्वैत द्वैतवाद आया जो माधवाचार्य, फिर द्वैताद्वैतवाद आया निम्बार्काचार्य, और शुद्धाद्वैतवाद आया कि शुद्ध शुद्धाद्वैतवाद आया जिसको विष्णु स्वामी व वल्लभाचार्य लाए। ये चारों महत्वपूर्ण स्टूडेंट, ठीक है, जो अपन ने ऊपर पढ़ा वो भी इस तरीके से पांच जो वाद आए, इन चार पांचों का, पांचों से संबंधित प्रश्न आते हैं और ये बहुत महत्वपूर्ण है। भक्ति काल को समझने से पहले इन दर्शन को समझना अति महत्वपूर्ण है स्टूडेंट्स। इनके कॉन्सेप्ट को समझना महत्वपूर्ण है कि किस प्रकार से राम शाखा आई, किस प्रकार से कृष्ण शाखा आई, किस प्रकार से संत और किस प्रकार से ज्ञान मार्ग, प्रेम मार्गी शाखा आई, ठीक है ना। ज्ञान मार्गी शाखा में कौन थे, प्रेम मार्गी में कौन, राम, ये यही वाद लेकर आगे आगे बढ़ते चले गए, ठीक है ना। तो इसमें देखिए विशिष्टाद्वैतवाद में रामानुजाचार्य, द्वैतवाद में मध्वाचार्य, द्वैताद्वैतवाद में निम्बार्काचार्य और शुद्धाद्वैतवाद में विष्णु स्वामी या वल्लभाचार्य। अब हम इसको आगे डिटेल से पढ़ेंगे। देखिए स्टूडेंट, देखिए विशिष्टाद्वैतवाद, इसमें भक्ति आंदोलन का प्राचीनतम जनक कौन था? रामानुजाचार्य। ये तो आपको ध्यान रखना है कि कौन सा वाद कौन लेकर के आया, ठीक है ना। तो विशिष्टाद्वैतवाद को लेकर के आए प्राचीनतम प्राचीनतम प्रचारक रामानुजाचार्य। कौन लाए? प्राचीनतम प्रचारक रामानुजाचार्य, ठीक है, जिनका जन्म तमिलनाडु में हुआ, ठीक है। कहाँ पर? तमिलनाडु के श्री पेरुम्बुदूर में, पेरम्बुदूर में। कहाँ पर? श्री पेरुम्बुदूर तमिलनाडु में। और ये क्या थे? वैष्णव संत थे, वैष्णव थे, ठीक है, चारों ही वैष्णव संत थे। जो चार मत आए, प्राचीन प्रचारक रामानुजाचार्य, ये ध्यान रखना है, जन्म तमिलनाडु में, और कौन से संत थे? वैष्णव संत थे। अब देखिए इनका आगे इन्होंने क्या कहा कि रामानुजाचार्य श्री संप्रदाय परंपरा में आते हैं। इसकी भी हम आगे सारणी बताइए कि कौन सा संप्रदाय किससे संबंधित है, आगे इसको पढ़ेंगे, ठीक है।
यहाँ पर देखिए रामानुजाचार्य श्री संप्रदाय परंपरा में आते हैं। श्री संप्रदाय के पूर्ववर्ती आचार्यों का क्रम, जो श्री संप्रदाय के आचार्य थे श्री रंगनाथ मुनि, पुंडरीकाक्ष, राम मिश्र और यमुनाचार्य। श्री रंगनाथ मुनि, पुंडरीकाक्ष, राम मिश्र, यमुनाचार्य। इनके ग्रंथ आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हमें इतना डीप में नहीं है, ठीक है। रामानुजाचार्य आपको पढ़ने के लिए है तो आप इसमें से जब मैं आपको पीडीएफ दूंगी आप पढ़ लीजिएगा, एक बार हम भी पढ़ लेते हैं। यमुनाचार्य को प्रमुख रचनाएं यमुनाचार्य की सिद्ध यत्र, आगम प्रमाण्य, गीतार्थ संग्रह, ये इनकी रचनाएं हैं। तो हमें मेन तो रामानुज को पढ़ना है, ठीक है। रामानुजाचार्य श्री संप्रदाय के परंपरा, परंपरा से में आते हैं, ठीक है। इन आचार्यों का क्रम है, जो श्री संप्रदाय के आचार्य हैं वो श्री श्री रंगनाथ मुनि, पुंडरीकाक्ष, राम मिश्र, यामुनाचार्य। आगे देखिए इन्होंने क्या कहा कि जो रामानुजाचार्य है ना, कौन रामानुजाचार्य, इन्होंने ब्रह्म सूत्र पर श्री भाष्य नाम से टीका लिखी। वेरी इंपॉर्टेंट है। क्या कहा इन्होंने, जो रामानुजाचार्य है ना, उन्होंने ब्रह्म सूत्र, ठीक है ना, ब्रह्म सूत्र पर क्या लिखा, श्री भाष्य नामक टीपा, टीका लिखी। इस टीका में आगे देखिए, इस टीका में उन्होंने यह कहा कि एक शूद्र, एक शूद्र ईश्वर की कृपा से मोक्ष प्राप्त कर सकता है। ये कोटेशन आ सकता है कि एक शूद्र ईश्वर की कृपा से मोक्ष प्राप्त कर सकता है। रामानुजाचार्य ने किस टीका में लिखा था, तो श्री भाष्य टीका में, और किस पर, ब्रह्म सूत्र पर, श्री भाष्य टीका में, ठीक है ना। आगे देखिए, श्री रामानुजाचार्य, जो रामानुजाचार्य थे ये किसके अवतार माने गए, शेष और लक्ष्मण के अवतार माने गए। जो रामानुजाचार्य है ना, वो किसके अवतार माने गए, शेष और लक्ष्मण के अवतार माने गए। रामानुजाचार्य को दक्षिण में विष्णु का अवतार माना गया। रामानुजाचार्य को दक्षिण में किसका अवतार माना गया, विष्णु का अवतार, दक्षिण में, ठीक है ना। ये नोट करना, दक्षिण में विष्णु का अवतार माना गया। और रामानुजाचार्य वैसे तो शिव और लक्ष्मण के अवतार हैं, ठीक है। चलिए आगे, समझ में आ रहा है, समझ में आए या नहीं आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम और अच्छे तरीके से समझा देंगे इसको, ठीक है ना। चलिए, रामानुजा का दर्शन विशिष्टाद्वैतवाद कहलाया, ये हमने पहले भी ऊपर पढ़ा, जो शंकर के अद्वैतवाद के विरुद्ध, विरुद्ध पहली ठोस प्रतिक्रिया है। जो शंकर, जिन्होंने शंकर जी ने कौन सा दिया, शंकराचार्य ने अद्वैतवाद दिया, उनके विरोध में, उनके अगेंस्ट, ठीक है ना, ये अद्वैतवाद और ये विशिष्ट अद्वैतवाद, इनके विरोध में इन्होंने क्या दिया, पहली ठोस प्रतिक्रिया। रामानुज ने अंतिम सत्ता को एक ही मानते हुए, भीतर द्वैत की स्थापना की, इसीलिए इसे विशिष्टाद्वैतवाद कहा जाता है। इन्होंने कहा रामानुज ने अंतिम सत्ता को एक ही मानते हुए, ठीक है, अंतिम जो सत्ता है उसको एक ही मानते हुए द्वैत की स्थापना की, इसीलिए इसे विशिष्टाद्वैतवाद कहा गया। अब देखिए इन्होंने क्या कहा, रामानुज ने स्पष्ट कहा कि ईश्वर और ब्रह्म में कोई भेद नहीं है, ब्रह्म भी परमात्मा और ईश्वर भी भगवान, इनमें कोई भेद नहीं है, ठीक है, और वह सगुण ही है, ठीक है ना। इन्होंने क्या रूप माना, सगुण माना, इन्होंने रूप दिया, ठीक है ना, सगुण। और उन्होंने क्या माना था, शंकराचार्य ने निर्गुण। दोनों अपनी अपनी जगह पर सही है। देखिए कोई व्यक्ति मूर्ति पूजा करता है और कोई निराकार को ध्याता है, ठीक है। ब्रह्मा कुमारी के अंतर्गत श्री ब्रह्मा कुमारी के अंतर्गत निराकार परमात्मा को मेडिटेशन करते हैं, लेकिन कई मंदिर में मूर्ति पूजा, ठीक है ना, ये अपने अपने मत हैं, अपने अपने विचार हैं। कोई निर्गुण धारा की ओर है तो कोई सगुण धारा की ओर है, गलत दोनों नहीं है, दोनों का अर्थ यही है, अंत में आनंद की प्राप्ति, उस सत्य चित्त आनंद की प्राप्ति, उस सच्चिदानंद से मिलने की प्राप्ति, लेकिन मिलने का मार्ग अलग अलग है, ठीक है ना। कबीर ने भी वही बात कही और राम और कृष्ण ने भी वही बात करी, बस मार्ग अलग अलग है याद करने का, भगवान को पहुंचना तो उसी परमात्मा के पास है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, वह सगुण ही है, सत्य चित्त आनंद इसके गुण हैं। सत्य सच में, चित्त चित्त पर हृदय में बसने वाला आनंद इसके गुण हैं। किसके? उस परमात्मा के, उस ईश्वर के। रामानुजा के, रामानुज के अनुसार आत्मा और जगत ईश्वर के अंश है। आत्मा मतलब जो इस शरीर में आत्मा है और ये संपूर्ण संसार ईश्वर के अंश ही तो है। उनकी वास्तविक सत्ता है, उनकी वास्तविक सत्ता है। वे ब्रह्म के विव्रत या आभास नहीं है, ये इनकी वास्तविक सत्ता है। हम कहें विव्रत आभास नहीं है इनका। आगे देखिए, आचार्य रामानुज ने विष्णु नारायण की उपासना को स्वीकार किया। इन्होंने कहा कि विष्णु या नारायण जिनका रूप कहा जाता है, ठीक है ना, उनकी उपासना को स्वीकार किया और विशिष्टाद्वैत सिद्धांत की स्थापना की। इन्होंने राम भक्ति को भी, राम भक्ति को भी मतलब कहा कि मिलती है, इनके जो वेद है, वो वाद है, इसमें राम भक्ति भी मिलती है, लेकिन राम भक्ति को व्यवस्थित रूप में, राम भक्ति को व्यवस्थित रूप में रामानंद ने दिया, ठीक है ना। आगे देखिए, स्टूडेंट्स इसको पढ़ना चाहें आप पढ़ लीजिएगा। जो जो मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें ना स्टूडेंट्स उनको ध्यान दिला रही हूँ आपको कि ये फैक्ट है। आगे देखिए, जागत जागतिक परेशानियों को दूर करने के लिए ईश्वरीय अवतार लेता है। इस संसार में जो परेशानियां समस्याएं इनके लिए क्या करता है? ईश्वर अवतार लेता है। रामानुजाचार्य की मान्यता थी कि व्यक्ति की आत्मा ईश्वर के साथ, व्यक्ति की आत्मा, जो व्यक्ति की आत्मा है ना, ईश्वर के साथ एकीकृत नहीं है। जागतिक परेशानियों को दूर करने के लिए ईश्वर अवतार लेता है। उन्होंने कहा जब संसार में समस्याएं बढ़ जाती हैं तब व्यक्ति क्या, तब ईश्वर स्वयं अवतार लेते हैं। रामानुजा की मान्यता है कि व्यक्ति की आत्मा, आज मेरी आत्मा, ठीक है, जो मैं आपको समझा रही हूँ, जैसे आत्मा भ्रुकुटी के मध्य होती है इस जगह पर, ठीक है ना, जैसा मैं ब्रह्मा कुमारी इसमें बताया जाता है, तो व्यक्ति की आत्मा ईश्वर के साथ एकीकृत नहीं है। आत्मा का स्थान अलग है, इस शरीर को चलाने वाला अलग है और ईश्वर अलग है, एकीकृत नहीं है, एक नहीं है, बल्कि आत्मा और ईश्वर का संबंध अग्नि और चिंगारी के समान है। आत्मा अग्नि और चिंगारी के समान, उसको जोत देने वाला, उसको और आगे बढ़ाने वाला है, ठीक है ना। क्या है आत्मा और शरीर, सॉरी, आत्मा और ईश्वर का संबंध क्या है? अग्नि और चिंगारी के समान है। हमें अग्नि की तरह प्रज्वलित करती है ईश्वर की चिंगारी और अच्छा बनने के लिए, ठीक है ना। ईश्वर पूर्णता अमूर्त नहीं है, पूर्णता ऐसा नहीं है कि अमूर्त है, हम उसे गुण और सौंदर्य से परिपूर्ण है। ईश्वर तो क्या है? गुणों से, सौंदर्य से सच्चिदानंद है वो तो, ठीक है ना। आगे देखिए, तत्वमसि सूत्र का अर्थ भी उन्होंने सगुणोपासना के दास्य भाव के आधार पर तत् उनका त्वम तू असी सेवक ऐसा किया है। उन्होंने जीव ब्रह्म का शेष शेषी अंतर संबंध स्थापित किया है। उन्होंने ब्रह्म और जी, जीव और ब्रह्म का शेष शेषी, उन्होंने जीव को शेष मतलब दास और ब्रह्म को शेषी मतलब स्वामी। हम क्या हैं? दास हैं। किसके? स्वामी के। मतलब जीव तो क्या है? दास, शेष है, और ब्रह्म शेषी है, स्वामी है। इस चीज को ध्यान रखना है स्टूडेंट कि उन्होंने क्या कहा है, ये तथ्यों को याद रखना, ठीक है। ये तथ्य महत्वपूर्ण है कि उन्होंने शेष और शेषी किसने कहा? तो रामानुजाचार्य ने। जीव दास और ब्रह्म स्वामी, इस तरीके से ध्यान रखिएगा इनको, ठीक है, इनको नोट डाउन करिएगा इस तरीके से। रामानुजाचार्य ने रामानुजाचार्य ने सगुण ईश्वर का उपदेश दिया, ठीक है। उन्होंने लोगों को त्याग, तपस्या द्वारा निस्वार्थ भक्ति करने को कहा। उन्होंने कहा कि भक्ति ऐसी होनी चाहिए जिसमें त्याग हो, तपस्या हो, उपवास हो, इस तरीके की हो कि कोई स्वार्थ ना हो कि भगवान को हम दस रुपये चढ़ाएंगे तो भगवान हमारी ये मनोकामना पूरी करेंगे, नारियल चढ़ाएंगे, मैं सिलेक्ट हो गई तो एक सौ एक रुपये का या एक हज़ार का, नहीं, इस तरीके की तपस्या नहीं, निस्वार्थ भक्ति कि जिस प्रकार भगवान ने आज मुझे इस लायक बनाया है तो मैं भी किसी और को भी उस लायक बनाऊं। अच्छा, निस्वार्थ रूप से, शिद्दत से भगवान को याद करना, ठीक है। उन्होंने लोगों को त्याग और तपस्या की, अपने प्रति किसी चीज के लिए त्याग, गरीबों के प्रति त्याग, तपस्या द्वारा निस्वार्थ भक्ति करने को कहा। उन्होंने सर्वप्रथम अवतारवाद, उन्होंने क्या कहा, सर्वप्रथम अवतारवाद तथा धर्म की सामाजिक भूमिका की प्रस्तावना दी। उन्होंने धार्मिक धर्म में सामाजिक भूमिका कि एक व्यक्ति, एक भक्त अपनी किस प्रकार से समाज में अपनी भूमिका को बना सकता है, ये रामानुजाचार्य ने दिया। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे हम स्टूडेंट। अब नेक्स्ट हमारा द्वैतवाद। क्या है स्टूडेंट? द्वैतवाद, ठीक है। भक्ति काल के उपदेशकों में माधवाचार्य उल्लेखनीय है। उपदेशों में कौन है? माधवाचार्य उल्लेखनीय है, ठीक है ना। वेदांत दर्शन के तीन दार्शनिकों, एक तो माधवाचार्य, रामानुजाचार्य और शंकराचार्य साथ लिया जाता है, ठीक है। अब इसमें देखिए द्वैतवाद के, आपको इसमें से जो ध्यान रखना है, जो द्वैतवाद में इनमें ध्यान रखना है माधवाचार्य, ठीक है, बस यही। आचार्य मध्व का जन्म दक्षिण भारत के बेलीग्राम नामक स्थान में हुआ। ये उत्तर भारत की यात्रा के लिए बद्रिकाश्रम गए। कहाँ गए? देखिए माधवाचार्य का जन्म कहाँ हुआ? दक्षिण भारत के बेलीग्राम में, ठीक है। और उत्तर भारत की यात्रा करने के लिए कहाँ गए? बद्रिकाश्रम में। वहां से इन्होंने क्या करा, वेदव्यास से शालिग्राम की तीन मूर्तियां प्राप्त की, ठीक है ना। वेदव्यास से किसकी? शालिग्राम की तीन मूर्तियां प्राप्त की। शिष्यों की सुविधा के लिए उन्होंने आठ मंदिरों का निर्माण किया, ठीक है। कितने मंदिरों का? आठ मंदिरों का। जो आठ मंदिर क्या कर रहे थे? वैष्णव भक्ति के प्रचार में योग दिया इन्होंने, ठीक है। आगे देखिए, समझ में आ रहा है ना आपको? ज्यादा डेप्थ में तो नहीं है। ज्यादा डेप्थ में इसलिए भी है क्योंकि इन वेदों को समझना, इन मतों को, वादों को समझना बहुत आवश्यक है। इसी के आधार पे आपको भक्ति काल बहुत आसानी से समझ में आएगा। आगे बढ़े, ठीक है। चलिए, माधवाचार्य ने अद्वैतवाद का घोर विरोध किया। माधवाचार्य ने अद्वैतवाद मतलब शंकराचार्य का, रामानुजाचार्य ने भी किया और माधवाचार्य ने भी, माधवाचार्य ने भी किया। किसका? अद्वैतवाद का घोर विरोध किया। इनका दार्शनिक मत द्वैतवाद है। इनका किनका? माधवाचार्य का जो दार्शनिक मत है वो द्वैतवाद है। वे तत्ववाद के प्रवर्तक थे। Very very important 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 याद करना है मतलब, ठीक है। तत्ववाद के प्रवर्तक थे जिसे द्वैतवाद के नाम से जाना गया, ठीक है। ये अद्वैत का घोर विरोध करते थे। ये दार्शनिक मत द्वैतवाद था और तत्ववाद के प्रवर्तक थे जिसे द्वैतवाद के नाम से जाना गया। अब इसे आगे पढ़े हम, चलिए। इनके मत में भगवान विष्णु आठ गुणों से बंद सर्वोच्च तत्व है। किससे? इनके जो भगवान, इन्होंने जो अपने मत में दिया, इन्होंने कहा कि जो भगवान विष्णु है ना, वो आठ गुणों से बंध हैं, बंधे हुए हैं, जुड़े हुए हैं, बने सर्वोच्च तत्व है। जगत सत्य है, जगत क्या है? सत्य है, ठीक है ना। ये जगत, ये संपूर्ण संसार क्या है? सत्य है। ईश्वर और जीव का भेद है। इन्होंने कहा ईश्वर और जीव में, मानव में भेद है। जीव का जीव से भेद, जड़ का जीव से भेद वास्तविक है, ठीक है ना। समस्त जीव हरि के अनुत्तर हैं। समस्त जीव क्या हैं? अनुत्तर हैं। किसके? हरि के, उस भगवान के, ठीक है। आगे देखिए, जीव स्वभावत अल्प शक्ति व अल्प ज्ञान संभव है। जीव क्या है? आज ये संपूर्ण संसार में, जगत में जो जीव है, मानव है, वो क्या है? अल्प शक्ति रखता है, अल्प ज्ञान रखता है। रखता है क्या? सर्वज्ञ है क्या? नहीं। सर्वज्ञ तो कौन है? विष्णु, ठीक है ना। अल्प जीव सर्वज्ञ विष्णु के, देखिए अल्पज्ञ जीव सर्वज्ञ विष्णु के अधीन रहकर ही कार्य करता है। आज हम मैं कहूँ कि नहीं नहीं मैं तो सर्वज्ञ हूँ, नहीं। कितना ज्ञान प्राप्त किया, कितना हमने प्राप्त किया, बस यही ना। लेकिन क्या हमने पूरी धरती को नाप सकते हैं? क्या हम पूरा ज्ञान ग्रहण कर सकते हैं? क्या हर किताबों को हम अपने दिमाग में फिट कर सकते हैं? नहीं। तो हम तो कितना है, एक जीव कितना है, अल्पज्ञ, अल्प शक्ति रखता है, अल्प ज्ञान रखता है, थोड़ा ज्ञान रखता है। लेकिन जो विष्णु है वो तो सर्वज्ञ है, वो सर्व सब कुछ जानता है। हम अपने पीछे का नहीं जानते कि हमारे आगे क्या होगा, हम अपने भविष्य के बारे में भी नहीं जानते, ठीक है ना। लेकिन हमारा भगवान सब कुछ जानता है कि हमारे जीवन में क्या होने वाला है। तो सर्वज्ञ है, विष्णु के अधीन रहकर ही कार्य क्या है। जीवों में तारतम्यता रहता है, ठीक है ना। सांसारिक दशा में नहीं, मोक्ष दशा में भी यह तारतम्यता रहती है। अपने वास्तविक सुख की अनुभूति ही मुक्ति है। अपने वास्तविक सुख की, इस सांसारिक सुख की नहीं, इस स्थूल चीज़ों की कि मोबाइल मिल गया, अच्छा गाड़ी मिल गई, घड़ी मिल गई, ये सब मिल गया, ये सब तो स्थूल है। स्थूल मतलब मोटी चीज़ें जो हमें दिखती हैं। लेकिन वास्तविक सुख कब है? जो मन को शांत करता है। जब वास्तविक सुख मिलता है तो वो अनुभूति क्या होती है? मुक्ति की अनुभूति होती है। हमें स्वतंत्र, आज आप टेंशन में बहुत रहो, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में रहो, तो वास्तविक सुख है क्या? नहीं। जब आप वास्तविक सुख कब होगा? जब आप अपने परमात्मा में, जब आप अपने भगवान में खो जाओगे, और खोने के बाद जब आनंद की अनुभूति होगी ना, तो वो कौन सी भक्ति कहलाती है? अमला भक्ति कहलाती है। क्लियर? वो कौन सी भक्ति कहलाती है? अमला भक्ति कहलाती है। इसीलिए मैं आपको ये इतना समझा रही हूँ कि वास्तविक सुख की अनुभूति ही मुक्ति है। मुक्ति का सर्वश्रेष्ठ साधन ही अमला भक्ति है। अमला भक्ति किसको कहते हैं? कि व्यक्ति इन स्थूल चीजों से नहीं कि आज मैंने ये कंगन पहन लिए, कहीं मार्केट में गई और कंगन दिख गए, ठीक है ना, फिर और अच्छा मोबाइल दिख गया, एप्पल का मोबाइल, इन ये ये चीज़ें, किसी की गाड़ी देखी तो गाड़ी, नहीं, इन सबसे ये तो क्या है, ये तो ये सांसारिक चीज़ें हैं। हमें वास्तविक सुख की अनुभूति करनी है तो इस संसार से मुक्ति, एकदम हट जाना है। और मुक्ति का सर्वश्रेष्ठ साधन है अमला भक्ति। अमला भक्ति मतलब उस प्रभु से एकाकार हो जाना, और जब एकाकार हो जाए तब वो आनंद की प्राप्ति हो जाना, उस सच्चिदानंद से मिल जाना, ठीक है ना। चलिए आगे, जीव और जीव में भी भेद है। अब इन्होंने क्या कहा कि जीव और जीव में भी भेद है, प्रत्येक जीव में भेद है, है वास्तव में, ठीक है। प्रत्येक जीव का ब्रह्म के साथ एक ही तरह का संबंध नहीं होता। कोई भगवान को बहुत ज्यादा याद करता है और कोई तो याद करता ही नहीं, ठीक है। कोई सारा दिन भक्ति में रमा रहता है और कोई एक फूल लगा दिया वो भी बहुत है, एक अगरबत्ती हफ्ते में लगा दी वो भी बहुत है, ठीक है ना। तो प्रत्येक जीव जीव में भी भेद है, प्रत्येक जीव का ब्रह्म के साथ एक तरह एक अलग अलग संबंध, एक संबंध नहीं होता। ज्ञान, भक्ति, साधना के आधार पर जीवों की अलग-अलग कोटियां और अलग-अलग संबंध है। ज्ञान के आधार पे, भक्ति के आधार पे, साधना के आधार पे, याद करने के आधार पे हर एक जीव की अलग-अलग तरीका होता है भगवान को याद करने का। हम कहें कि मैं इतना परसेंट याद करती हूँ तो मेरा भाई या मेरी बहन भी इतना परसेंट, नहीं, सबका अलग-अलग है, ठीक है। इस संपूर्ण संसार में सबको भगवान को याद करने के लिए अलग-अलग रूप, अलग-अलग ज्ञान, अलग-अलग साधना होती है। वेद का समस्त तात्पर्य विष्णु ही है। वेदों का समस्त तात्पर्य क्या है? विष्णु। माधवाचार्य का संप्रदाय ब्रह्म संप्रदाय के नाम से विख्यात हुआ। इंपॉर्टेंट, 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 ठीक है। माधवाचार्य का जो संप्रदाय था वो किसके लिए हुआ? ब्रह्म संप्रदाय के नाम से विख्यात हुआ। आगे देखिए स्टूडेंट्स, द्वैताद्वैतवाद। द्वैताद्वैतवाद में इन्होंने कहा कि जो द्वैताद्वैतवाद देने वाले कौन थे? निम्बार्काचार्य, ठीक है, श्री निम्बार्काचार्य। इनका समय अनिर्णित है, मतलब पता नहीं है पूर्ण रूप से क्या है, लेकिन फिर भी डॉक्टर भंडारकर ने इनका समय ग्यारह सौ बासठ बताया है। डॉक्टर भंडारकर ने इनका समय क्या बताया? ग्यारह सौ बासठ। निम्बार्क संप्रदाय में इनको सृष्टि के आदि में उत्पन्न माना गया है। निम्बार्क संप्रदाय में इन्हें बताया गया है कि ये सृष्टि से आदि उत्पन्न हुए हैं, बहुत समय पहले सृष्टि से द्वारा उत्पन्न हुए हैं, लेकिन भंडारकर ने इनका समय ग्यारह सौ बासठ के आसपास बताया। कुछ विद्वान इस संप्रदाय को वैष्णव भक्ति, कुछ संप्र देखिए आगे देखिए इन्होंने क्या कहा कि कुछ संप्र कुछ विद्वान इस संप्रदाय में इस संप्रदाय को वैष्णव भक्ति का प्राचीनतम संप्रदाय बताते हैं बताते हैं कि वैष्णव ये थे तो सब वैष्णव ही, ठीक है ना, अद्वैतवाद को छोड़ करके।
जो शंकराचार्य जी का है, ठीक है। वैष्णव भक्ति का प्राचीनतम संप्रदाय है श्री निम्बार्क संप्रदाय। श्री निम्बार्क संप्रदाय सनकादिक व हंस संप्रदाय के अंतर्गत आता है। इंपॉर्टेंट है, मैं इसकी सारणी भी आगे आपको इसी पीडीएफ के अंतर्गत दूंगी और समझाऊंगी भी स्टूडेंट। श्री निम्बार्क संप्रदाय सनकादिक हंस हंस संप्रदाय के अंतर्गत है। चलिए आगे, निम्बार्क निम्बार्काचार्य रामानुजाचार्य के समकालीन थे। निम्बार्काचार्य क्या थे? रामानुजाचार्य के समकालीन थे और इनका मानना था कि भक्ति कृपा स्वरूप प्राप्त की जाती है। भक्ति क्या है? भक्ति भी उस परमात्मा, उस भगवान की कृपा से ही होती है, कृपा स्वरूप प्राप्त की जाती है, ठीक है ना। आज तो लगता है आपने बहुत सारे भक्ति वाले शब्द सुन लिए मेरे मुख से, ठीक है ना। इस संप्रदाय का दार्शनिक सिद्धांत, इस संप्रदाय का दार्शनिक सिद्धांत इंपॉर्टेंट है, भेदा भेदवाद या द्वैताद्वैतवाद है। द्वैत का मतलब भेद ही होता है, ठीक है। जीव अवस्था भेद से ब्रह्म के साथ भिन्न भी है तथा अभिन्न भी है। जीव अवस्था भेद से ब्रह्म के साथ भिन्न भी है और अभिन्न भी है, उससे अलग भी है और उसके साथ भी है। किसके साथ? ब्रह्म के साथ। जीव, जीव ब्रह्म का अंश है, ब्रह्म अंशी है। जीव क्या है? एक आज देखिए, मैं किसी के साथ गलत करूंगी तो मन अंदर कहेगा कि नहीं, मेरे भगवान ने मुझे क्या बताया है कि इस तरीके से किसी के साथ गलत नहीं करना। तो जो ये ये है ना निम्बार्काचार्य जी का, निम्बार्काचार्य जी का जो ये है द्वैताद्वैतवाद, इन्होंने इसमें यही कहा कि जो जीव है ना, जो जीव ब्रह्म का अंश है, उस परमात्मा का सच्चिदानंद का अंश है, वो ब्रह्म अंशी है। जीव अणु है, अल्पज्ञ है। जीव तो क्या है? अणु है, छोटा है, अल्पज्ञ है। भक्ति ही मुक्ति का साधन है। जब हम उस भगवान को याद करते हैं तभी हम अपने आप की जीवन को मुक्ति प्राप्त करवा सकते हैं। विष्णु के अवतार रूप कृष्ण ही उपास्य है। विष्णु के अवतार रूप में किसके उपास्य बताइए इन्होंने? कृष्ण की, ठीक है। ब्रह्म और जीव सांसारिक दृष्टि से भिन्न है, ब्रह्म भी और जीव भी। इन्होंने कहा कि संसार की दृष्टि से भिन्न है पर तत्व एक है, पर इनका तत्व, इनका जो अंश है वो एक है, ठीक है ना। अपनी अपनी परिणति में, अपनी अपनी परिणति में ये एक हो जाते हैं। जैसे कृष्ण और गोपियां, मैंने उदाहरण बताया था ना पहले, प्रलय के समय एक हो जाते हैं। ये प्रलय के समय क्या हो जाते हैं? एक हो जाते हैं। राधा कृष्ण, अब इन्होंने किसकी उपासना पर बल दिया? युगल उपासना पर। राधा कृष्ण की, निम्बार्काचार्य ने राधा कृष्ण की युगल उपासना पर बल दिया, विष्णु कृष्ण के रूप में तथा शक्ति राधा के रूप में। विष्णु को क्या? कृष्ण के रूप में और शक्ति राधा के रूप में आराध्य बने। कृष्ण विष्णु के अवतार हैं, इन्होंने माना। ये ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ये वाला फैक्ट याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए इसके यहाँ पे देखिए, श्री कृष्ण की अनेक लीलाओं द्वारा भक्ति भाव की अभिव्यक्ति की है। निम्बार्क संप्रदाय में अनेक कवियों ने ब्रज भाषा के सुंदर पद रचना की है। निम्बार्क संप्रदाय में अनेक अच्छे अच्छे कवियों ने क्या करा, ब्रज भाषा में रचना की है। नेक्स्ट देखिए, शुद्धाद्वैतवाद। शुद्धाद्वैतवाद में वल्लभाचार्य का संप्रदाय आज स्वतंत्र संप्रदाय के रूप में विख्यात है। शुद्धाद्वैतवाद किसका है? वल्लभाचार्य का। किंतु मूल इसका संबंध विष्णु स्वामी संप्रदाय में स्थिर किया गया है, लेकिन मूलतः इसका संबंध किससे है? विष्णु स्वामी संप्रदाय में। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। वल्लभाचार्य किसने दिया? शुद्धा शुद्ध द्वैतवाद ने। ठीक है, संप्रदाय। लेकिन इसका मूलतः संबंध किसके साथ है? तो विष्णु स्वामी संप्रदाय में। ठीक है, ये दो फैक्ट इंपॉर्टेंट है। वल्लभाचार्य चैतन्य महाप्रभु के बाद कृष्ण भक्ति शाखा में, जो हम आगे पढ़ेंगे, वल्लभाचार्य चैतन्य महाप्रभु के बाद कृष्ण भक्ति शाखा के दूसरे प्रसिद्ध संत थे। क्या थे? दूसरे प्रसिद्ध संत थे। ये तेलंगाना के ब्राह्मण परिवार से थे। ये तो याद नहीं रखिएगा, ये ध्यान रखिएगा कि वल्लभाचार्य चैतन्य महाप्रभु के, जो हम कृष्ण भक्ति शाखा में चैतन्य महाप्रभु पढ़ेंगे ना, उनके दूसरे प्रसिद्ध संत थे। ठीक है, आगे देखिए, वल्लभाचार्य ने वैष्णव वेदांती दार्शनिक थे। वल्लभाचार्य कैसे थे? वैष्णव वेदांती दार्शनिक थे, जिनका दर्शन शुद्धा शुद्धाद्वैतवाद कहलाया। यह भी तात्विक रूप से अद्वैतवादी थे। ठीक है, शुद्ध शब्द का प्रयोग इन, ये भी तात्विक रूप से तो क्या थे? तात्विक रूप से तो अद्वैतवादी थे, ठीक है ना, मतलब शंकराचार्य के। लेकिन शुद्ध शब्द का प्रयोग इनके विशेषण रूप में किया गया। ठीक है, शुद्ध शब्द किसके लिए? विशेषण के रूप में। ब्रह्म माया से सर्वथा अलिप्त अर्थात शुद्ध है। ब्रह्म क्या है? ब्रह्म मतलब वही परमानंद, उसी परमानंद की माया से सर्वदा अलिप्त है, उस पर माया कभी नहीं आ सकती, क्योंकि वो क्या है? वो तो इन सबसे सांसारिक मोह माया से अलग है, शुद्ध है, पवित्र है। जिस प्रकार श्रवण अनेक रूपों में परिवर्तित होने पर भी शुद्ध श्रवण रहता है, उसी प्रकार ब्रह्म शुद्ध ही है। ब्रह्म क्या है? परमानंद, परम आत्मा क्या है? शुद्ध ही है, पवित्र ही है। ठीक है ना। वल्लभ ने, वल्लभ के अनुसार संपूर्ण सृष्टि तीन प्रकार के गुणों से निर्मित है। इन्होंने कितने प्रकार बताए सृष्टि के? सत्य, चित्त, आनंद, ईश्वर, तीनों गुणों की समग्रता है। और इस ईश्वर में क्या है? सत्य भी है, चित्त भी है, आनंद भी है, तभी तो वो सच्चिदानंद है। ठीक है, सच्चा सच्चा आनंद प्रदान करने वाला, सच्चिदानंद का मतलब सच्चा सच्चा आनंद प्रदान करने वाला ईश्वर ही है। जीव में सत्य और चित्त गुण पाए जाते हैं। इन्होंने कहा जीव में, मानव के अंतर्गत ये गुण पाए जाते हैं, सत्य और चित्त। आज आपके हृदय में हृदय भी है, सत्य बोलने की शक्ति भी है। आप मानिए कभी किसी के साथ गलत होता है तो चित्त में दुख होता है, हृदय में दर्द होता है ना कि किसी के साथ गलत हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन वहां पर हमारा आनंद कई बार लुप्त हो जाता है। हम किसी के दुख को देख करके दुखी हो जाते हैं, होते हैं ना, लेकिन ईश्वर हमें जब उन, हमें जब सच से परिचित कराता है, जब हम उसकी याद में खो जाते हैं, तो हमें ईश्वर से क्या मिलता है? आनंद मिलता है। उसके गीतों से, उसके संगीत से आप देखना, किसी मंदिर में जाकर के बैठना, जब भगवान के गीत चले या आरती होगी तो 10-15 मिनट आप वहां पर बैठिएगा, तब आपको वहां पर आनंद की अनुभूति होगी। तब आपके दिमाग में या हृदय में कोई दुख भी भरा हुआ होगा ना, कोई टेंशन भी, तो वहां पर आप भूल जाएंगे। और जब उस गीतों में आप खो जाएंगे ना, उस संगीत में आप खो जाएंगे, तो आपको एक आनंद की अनुभूति होगी। और वो कौन सी आनंद की अनुभूति होगी? वो आप परमात्मा से मिले आनंद की प्राप्ति होगी, ठीक है। जबकि अचित्त में सिर्फ सत्य गुण उपस्थित होता है, और जबकि इस अचित्त में जो दिख नहीं रहा उसमें सत्य गुण ही उपस्थित रहता है। इस प्रकार जिन गुणों में जीव जगत निर्मित है उन गुणों की उपस्थिति ईश्वर से में ही है। जिस प्रकार ईश्वर शुद्ध है उसी प्रकार जीव जगत भी शुद्ध है। और इस प्रकार जिस प्रकार ईश्वर शुद्ध है तो हमारा जीव जगत भी शुद्ध है, क्योंकि उसमें भी क्या है, सत्य और चित्ती तो है। आनंद का अभाव जब हो जाता है तो हम परमात्मा के पास उनके संगीतों को सुन के, उनकी यादों को सुन के, उनकी याद में बैठ करके उस आनंद की अनुभूति करते हैं, ठीक है। चलिए, शुद्धाद्वैत दर्शन के अनुसार भगवान को जब रमण करने की इच्छा होती है, वही बात इन्होंने कही आगे कि जब भगवान को रमण याद करने की इच्छा होती है तब वह अपने आनंद आदि गुणों के अंशों को तिरोहित कर स्वयं जीव रूप ग्रहण करते हैं। इस व्यापार में केवल भगवान की इच्छा ही कारण है, माया का इससे किसी प्रकार का संबंध नहीं है। कहने का तात्पर्य है कि जब हम भगवान की याद में बैठते हैं तो माया का इससे तो कोई संबंध ही नहीं है। तब ये संसार, ये दुख, ये कहानियाँ, ये जो चारों ओर हमारे फैला रहता है, इसका कोई मतलब नहीं होता। जब वास्तव में हमारी तार, मतलब जो हमने ऊपर पढ़ा अमला भक्ति, जब उस परमात्मा के साथ मिल जाती है तो एक अलग ही आनंद आता है, ठीक है। तब इंसान अपनी सारी चिंताएं भूल जाता है। चलिए आगे देखिए, वल्लभ ने विष्णु भक्ति को ही मुक्ति का साधन बताया। और वल्लभाचार्य ने क्या कहा, विष्णु की भक्ति को ही मुक्ति का साधन माना। वे कृष्ण की भक्ति में विश्वास करते हैं, न कि राम की भक्ति में। वल्लभाचार्य कृष्ण की भक्ति में विश्वास करते हैं, न कि राम की भक्ति में, ठीक है। आगे देखिए, इन्होंने जो यहाँ से ध्यान रखना है, पुष्टि मार्ग, इनका पुष्टि मार्ग है। पुष्टि मार्ग क्या है, देखिए, भगवान के पोषण अनुग्रह को ही भक्ति के संबल मा-, मानना चाहिए। मतलब इन्होंने कहा है कि भगवत प्राप्ति का साधन क्या है, भगवान को याद करने का साधन क्या है, भक्ति। उनको याद करना चाहिए, उनको स-, वो भक्ति हमें संबल प्रदान करती है। आज देखिए, कई बच्चे कोटा में जैसे नए केसेस आए दिन आते रहते हैं, एलन के बच्चे ने ये करा वो करा, हमें आए दिन सुनाई देता है, ठीक है ना। तो वहाँ पर कमी क्या है? कमी ऐसा नहीं कि वो भगवान को याद नहीं करते, लेकिन वास्तव ये है कि उस टाइम पर उनको अच्छे सकारात्मक विचार मिलना बहुत ज़रूरी है, सकारात्मक संबल मिलना बहुत ज़रूरी है। और वो संबल हमें किससे? परमात्मा से मिलता है, भक्ति से मिलता है। जब हम उसमें खो जाते हैं ना, तो उसी को ही इन्होंने, जब हम उसमें खो जाते हैं तो स्वतः ही हम उठ भी जाते हैं। खोना मतलब प्रभु के अंदर उठना है, डूबना कहा जाता है ना। जब डूबते हैं उस परमात्मा के साथ तो हम खुद ही उठ जाते हैं। उठना मतलब हम अपने आप को समझना कि हमारा संसार, हमारी सोच सिर्फ यहाँ तक ही नहीं है, हमें तो बहुत कुछ आगे बढ़ना है, इतना छोटा थोड़ी ना सोचना है, ठीक है ना। इसी को इन्होंने इसलिए कहा कि इनके मत पुष्टि मार्ग कहा। भक्ति का विवेचन करते हुए वल्लभाचार्य ने मर्यादा भक्ति और पुष्टि भक्ति का विधान किया है। क्या करा है? मर्यादा भक्ति का और पुष्टि भक्ति का विधान किया है। अब देखिए आपके ये सारों सारे मत हो चुके जो वाद थे, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इन्होंने निष्कर्ष कहा कि अद्वैतवाद को छोड़कर अन्य चारों का निष्कर्ष है ये, ठीक है। ब्रह्म के निरुगुण निर्गुणत्व का निषेध नहीं किया इन्होंने, ब्रह्म को निर्गुण मानने का निषेध नहीं किया, किंतु भक्ति का आधार इन्होंने सगुण बताया। इन्होंने कहा कि निर्गुण जो भक्ति है वो कठिन स्तर हो जाएगा, कईयों को तो मतलब संतुष्ट नहीं हो पाएंगे, सुग्राह्य संपूर्ण जगत को, संपूर्ण संसार के जीवों को सुग्राह्य नहीं होगा, आसानी से समझ में नहीं आएगा। तो इन्होंने कहा कि मूर्ति स, मतलब सगुण होनी चाहिए मूर्ति। और इन्होंने अवतारवाद की प्रस्तावना और अवतारवाद में लीला को बताया, इन्होंने अवतारवाद को माना। ईश्वर प्राप्ति हेतु ज्ञान के स्थान पर भावना व अनुभूति आवश्यक है। देखिए एक बात ये बताइए, मैं ये आपको समझाऊं, देखो भक्ति के बाद ज्ञान की स्थिति होनी चाहिए, क्योंकि अब जब छोटा बच्चा जब जन्म लेता है माँ के गर्भ से, माँ के पास आता है, तो उसकी माँ, वो माँ की जो भावनाएं तो जुड़ती हैं और वो अनुभूतियों को तो प्राप्त करता है। तो उसी प्रकार ईश्वर के लिए हम सब क्या है, बच्चे हैं, और बच्चों की सबसे पहली स्थिति क्या होनी चाहिए, भावना। ज्ञान तो हमें बाद में पता पड़ता है जब हमारी माँ हमें देती है, शिक्षा का ज्ञान देती है, समाज का ज्ञान देती है, घर का ज्ञान देती है, बताती है कि ये ये तुम्हारे सब है। ज्ञान तो वो बाद में देती है, लेकिन पहली स्टेप उसकी क्या होती है, भावनाएं होती है माँ की अपने बच्चे के प्रति, अनुभूतियां होती हैं, उसको हंस के देखना, उसको प्यार करना, उसको दूध पिलाना, उसको उठाना खिलाना, ये सब क्या है, अनुभूतियां उसकी जुड़ती जाती है, भावनाएं उस बच्चे से, और बच्चे की भावना उस माँ से जुड़ती जाती है। वही चीज़ें ईश्वर प्राप्ति के लिए हमें सबसे पहले होना चाहिए भावना।
एक लाइन में भगवान हमारी भावना का भूखा होता है, हमारी क्या है, हमारी श्रद्धा, हमारी शिद्दत का भूखा, ठीक है ना। हम पर और क्या है, वो और कुछ थोड़ी ना चाहता है, वो तो हमारी क्या शिद्दत, हमारी भावना, हमारी श्रद्धा देखता है, इसी से हमारा रिश्ता बन जाता है ईश्वर का। तो ज्ञान तो हमें बाद में पता पड़ता है कि वास्तव में हमें किस प्रकार सच के रास्ते पे चलना है, जिस प्रकार एक माँ अपने बच्चे को ज्ञान का रास्ता दिखाती है, ठीक है ना। तो इन्होंने अब देखिए जो महत्वपूर्ण बनता है स्टूडेंट, जहाँ से जिस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ें वो आपकी समझने वाली थी, और जो जो इंपॉर्टेंट है मैंने आपको नोटिस करके बताया, आपको ये ये लिखना है। अब प्रमुख वैष्णव संप्रदाय देखिए, श्री संप्रदाय जिसमें रंगनाथ मुनि हमने पढ़ा उसके अंतर्गत, इसका टाइम 824 से 924 ईस्वी, और इसके दर्शन में विशिष्टाद्वैतवाद रामानुजाचार्य, इस संप्रदाय के दर्शन में कौन है, रामानुजा। फिर सनकादिक जिसमें प्रवर्तक निम्बार्काचार्य, ये 1114 से ग्यारह ईस्वी, इसमें कौन सा दर्शन है, द्वैताद्वैतवाद। फिर ब्रह्म संप्रदाय जिसमें माधवाचार्य 1197 97 से लेके 1276 तक, इसमें द्वैतवाद। फिर रुद्र संप्रदाय जिसमें विष्णु स्वामी, और इसमें 1300 सदी में ईस्वी में, और इनके कौन थे, शुद्धा द्वैतवाद। कौन था इनका, शुद्धा द्वैतवाद। आगे देखिए स्टूडेंट, आगे देखिए, रामानुज श्री संप्रदाय के सबसे प्रमुख आचार्य, इसी कारण इन्हें श्री संप्रदाय का प्रवर्तक माना, इंपॉर्टेंट है। वल्लभाचार्य रुद्र संप्रदाय के सिद्धांतों को ठोस रूप दिया, रुद्र संप्रदाय के प्रवर्तक माने गए, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, जो जो मैं बताती जा रही हूँ आप नोट डाउन करिएगा अपने नोट्स में, शॉर्ट फॉर्म में नोट्स बनाइए। चार वैष्णव संप्रदाय, श्री, सनकादिक, ब्रह्म, रुद्र, जो अभी हमने अपनी सारणी में पढ़ा, में श्री और कहीं कहीं ब्रह्म, कौन का, श्री और कहीं कहीं ब्रह्म संप्रदाय के आचार्य राम भक्ति में विशेष स्थान रखते हैं, किसमें, राम भक्ति में। और रुद्र, ब्रह्म, रुद्र और सनकादिक कृष्ण को आराध्य मानते हैं। ब्रह्म, रुद्र और सनकादिक किसको मानते हैं, कृष्ण को, और वो ऊपर वाले जो ब्रह्म संप्रदाय के राम भक्ति को मानते हैं, ठीक है ना। आगे देखिए, ये जो टेबल है ना, वे ये जो टेबल स्टूडेंट, ये जो टेबल है ना, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं जब आपको पीडीएफ दूंगी ना तो आप ये अपने नोट्स बनाइएगा और उस नोट्स में इसको नोट डाउन करिएगा, बढ़िया तरीके से याद करिएगा, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए संप्रदाय प्रवर्तक रामावत संप्रदाय के प्रवर्तक रामानंद, राम रामानंद, महापुरुषिया शंकरदेव, महाशंकर, ठीक है, रामदासी रामदास संप्रदाय प्रवर्तक उद्यति सहजानंद या स्वामी नारायण, रसिक संप्रदाय अग्रदास, स्वसुखी संप्रदाय रामचरण दास। आगे देखिए, स्वसुखी संप्रदाय रामचरण दास, ठीक है, गौड़ीय चैतन्य महाप्रभु, सखी हरिदासी संप्रदाय स्वामी हरिदास, तत्सुखी जीवाराम, तत्सुखी जीवाराम, सुखी है जीव। राधा वल्लभी संप्रदाय गो स्वामी हरि हित हरिवंश, राधा वल्लभी संप्रदाय गोस्वामी हित हरिवंश, महानुभाव चक्रधर, महानुभाव चक्रधर, वारवर्की पुंडलिक, वारकरी सॉरी वारकरी पुंडलिक, वारकरी पुंडलिक, वारकरी कौन? पुंडलिक। परम ब्रह्म दादू दयाल, ध्यान बुद्धि की बोधि से, शास्ता पूजक संप्रदाय केरल, वेरी इंपॉर्टेंट, शास्ता पूजक संप्रदाय केरल, सहजिया बंगाल, पंचसखा ओडिशा, विष्णुई जम्बनाथ, विष्णुई जम्बनाथ। अब देखिए स्टूडेंट्स, इसको इसमें से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कौन से हैं? एक तो रामावत रामानंद, महापुरुष शंकरदेव, रामदासी रामदास, उद्यति सहजानंद, स्वामी दयानंद। ये पूरी ही टेबल इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, इसको आप मतलब अवॉइड नहीं कर सकते, आप इसको याद करना बहुत जरूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। शास्ता पूजक संप्रदाय केरल, सहजिया बंगाल, पंचसखा उड़ीसा, आपको ये पूरा याद करना होगा, ठीक है, ये पूरी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए कुछ मैंने अपने नोट्स यहाँ पर लिखे हैं। विशिष्टाद्वैतवाद रामा और क्लियर करने के लिए रामानुज ने विशिष्टाद्वैतवाद में ब्रह्म को सगुण कहा और इन्होंने ब्रह्म को निर्गुण कहा। रामानुज का ब्रह्म व्यक्तित्वपूर्ण है और इनका व्यक्तित्वहीन है, ठीक है ना, निर्गुण है कहने का मतलब है। फिर इन्होंने कहा रामानुज के इनका व्यक्तिपूर्ण था विष्णु के रूप में, रामानुज ने के ब्रह्म में आत्मा और अनात्मा के बीच भेद किया जाता है, इसमें अंतर किया जाता है, किसके? रामानुज। और शंकर के ब्रह्म में आत्मा और अनात्मा मतलब ब्रह्म के बीच में कोई भेद नहीं किया जाता, एक ही मानते हैं ये। अब देखिए अमला भक्ति किसे कहा जाता है? अमला भक्ति वास्तविक सुख वह है जिसमें दुख के क्षय के साथ ही परमानंद का उदय हो जाता है। ऐसी स्थिति यहाँ पर आइए देखिए, शरीर से एकाकार होकर आनंद प्राप्त करता है, ऐसी मुक्ति को सर्वश्रेष्ठ साधन अमला भक्ति कहते हैं, जिसमें शरीर से एकाकार होकर आनंद की प्राप्ति हो जाए उस परमात्मा के साथ। स्टूडेंट्स, वीडियो आपको कैसी लगी जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। कल जो हम पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे संत काव्य धारा। स्टूडेंट्स आज देखिए एक चीज़, ये हमारे को बहुत मोटिवेट करती है, पढ़ने के साथ साथ आप अपने ज़रूर ये लिखी करी लिखा करिए। असल में कामयाबी और जिद तड़प मांगती है। जब हम कामयाब होते हैं ना, कामयाबी करने का रास्ता जब होता है, ये रास्ता बहुत लंबा भी चलता है और कई को बहुत जल्दी भी मिल जाता है, लेकिन पता है कामयाबी किसकी वजह से मिलती है? इस जिद्द की वजह से और इस तड़फ की वजह से। जितनी ज़्यादा तड़फ होगी, जितनी ज़्यादा जिद्द होगी, उतना जल्दी आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। सोचता तो एक नौसिखिया भी है, तो सोचने से नहीं होगा, तड़प से होगा और जिद से होगा, अपने लक्ष्य को प्राप्त करना है तो, ठीक है ना। चलिए, मैं उम्मीद करती हूँ मेरे पढ़ने वाले सभी विद्यार्थी और जो भी बच्चे हैं वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा मेहनत करते हैं और अपने लक्ष्य को बहुत जल्दी प्राप्त कर लेंगे, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तैयारी के साथ।